बैंकिंग शेयरों की चाल देख लेते हैं। प्राइवेट बैंक में कुछ बैंक्स है जिसमें Axis Bank, RBL बैंक और कोटक, इन तीनों में आज अच्छी तेजी है। Axis Bank डेढ़ परसेंट ऊपर है, आरबीएल में भी इतनी ही तेजी है और Kotak Bank भी सवा परसेंट के आसपास मजबूत है। सुमित, इन तीनों में से कहाँ अगर कोई खरीदारी करनी हो तो आप क्या पसंद करेंगे?
जी, सबसे बुलिश जो मुझे लग रहा है वो Axis Bank है। देखिए, Axis Bank का अपना हाई जो है वो है करीबन पिछला 965 और स्टॉक अभी भी वहीं पे ही ट्रेड कर रहा है। तो बहुत एक स्लो मोमेंटम लेकिन पॉजिटिव मोमेंटम के साथ स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अगर किसी के पास ऑलरेडी होल्डिंग है तो यहाँ पे आप, अगर मैं लंबे नजरिए की बात करूं तो 910 का स्टॉप लॉस आप मेंटेन कीजिए। आज एक राउंडिंग बॉटम ब्रेकआउट होने के भी चांसेस हैं। अगर स्टॉक 965 के ऊपर क्लोजिंग दे रहा है तो 965 के ऊपर अगर क्लोजिंग दे रहा है तो next target will be 1040 and 1080। Kotak Bank की जहां पे आप बात करेंगे, देखिए पिछली बार भी सेम uh, अपने रेजिस्टेंस से ही स्टॉक को रिवर्सल मिला था, that was around 1980 levels. एक ही दिन स्ट्रॉन्ग मोमेंटम बना था, लेकिन उसी उसके नेक्स्ट डे से देखिए फिर से डाउन साइड आ गया। तो मैं अभी भी यहाँ पे वेट करूंगा 1980 on the closing basis, then only the fresh trade can be initiated.
चलिए कुछ और भी मिड कैप कंपनियों पर नजर डालते हैं। बैंक तो हमने बात की, लेकिन कुछ छोटे वाले एनबीएफसी स्टॉक्स भी चल रहे हैं। कैप्री ग्लोबल देखिए एक बार, आ, ये स्टॉक अब अपने दिन के ऊपरी स्तर पर आ चुका है, 739 के पास कारोबार कर रहा है और स्टॉक आज 4% की मजबूती दिखा रहा है। इस वक्त स्टॉक, स्टॉक में अच्छी तेजी इस वक्त देखने को मिल रही है। आ, राहुल, क्या सजेस्ट करेंगे कैप्री ग्लोबल में, क्या इस वक्त कोई ट्रेड आपको नजर आ रहा है?
तो शॉर्ट टर्म के लिए ये चार्ट अच्छा लग रहा है, अपवर्ड ट्रेंडिंग चैनल में ट्रेड कर रहा है, ट्वेंटी डे ईएमए को रेस्पेक्ट कर रहा है, हर बार जब ऊपर जा रहा है एक जोन बना के ही ऊपर जा रहा है, तो डेफिनेटली चार्ट का स्ट्रक्चर अच्छा ही है। तो शॉर्ट टर्म के लिए हायर टारगेट्स के लिए बिल्कुल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जो एक रेजिस्टेंस पॉइंट है वो 790 और 800 के बीच में है, जो अभी भी 7-8% दूर है, तो इसीलिए बीइंग लॉन्ग इन दिस का एडवाइस रहेगा हमारा।
ग्लोबल को लेकर यह व्यू है, लेकिन पूजा कुछ नई।